भारते टीम के कप्तान और टीम के सरामी बल्ले बार रोहिट शर्मा आज यानि की 30 अप्रेल को 47 साल के हो गए रोहिट सर्मा आज अपना 47 वा जनम दन मना रहे हैं फिटमेन के नाज से क्रिकेट जगत में विख्यात रोहिट शर्मा मौजूदा समय में IPL खेल रहे हैं IPL में रोहिट शर्मा मुंबय इंडियन्स की तरव से पहली दफ़ा बत और प्लेयर खेलते नजर आ रहे हैं उनकी जगा हार्दिक पंडिया को कप्तानी मिली है वगर फैंस ये अच्छी तरह से जानते हैं कि रोहिट शर्मा कप्तानी और बाफी कई मामलों में बहुत उपर हैं उन्होंने अपने बल्ले के दम पर गेंदबासों को नाके चने चबवाये हैं भारत की तरव से खेलते वे रोहिट शर्मा ने वंडे ही नहीं बलकि टेस्ट और टी ट्वैंटी में सबसे ज्यादा च्छक्के जमाये हैं उन्होंने कुल 597 च्छक्के जमाये हैं उनके आसपास भी कोई नहीं है रोहिट ने यह च्छक्के 472 इंटरनाश्टल मैचों में जमाये हैं इस मामले में वेस्ट इंडीज के क्रिस गेल दूसरे नमबर पर हैं जिन्होंने 483 इंटरनाश्टल मैचों में 553 च्छक्के जड़े हैं रोहित शर्मा के नाम वंडे क्रिकेट में हाइस्ट स्कोर्ट रिकॉर्ड है रोहित के नाम एक वंडे मैच में 264 रन बनाने कर रिकॉर्ड है यह अदबुद और अतिहासिक रिकॉर्ड फ्रिलंका के खिलाफ 13 नवंबर 2014 को बनाया गया था रोहित ने 173 गेंदों पर यहाँ पारी खेली थी जुसमें उन्होंने नौचक के और रिकॉर्ड 33 शौक के जड़े थे बता दे कि रोहित शर्मा के नाम वंडे फॉर्माच में एक यह तो नहीं बनकी तीन बार तोहरे शटक का रिकॉर्ड ही दर्ज है ऐसा करने वाले वाद के पहले बनने बाज है रोहित ने एक वंडे वर्ल्ड कप में सबसे जाधा पांक शर्टक लगाने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर रखा है जुसे दर्ज करना हर प्लेयर के लिए गर्व की बात होगी उन्होंने यहां उपलब्दी 2019 वंडे वर्ल्ड कप में हासल की थी